हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे channel Chikki chemistry basics by SUMAN NEGI में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं उपसहसंयोजक यौगिक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का टॉपिक जो है काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चतुष्फलकीय संकुलों के लिए क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत means cystal field theory for tetrahedral complexes. तो tetrahedral complexes को किस तरीके से क्रिस्टल फील्ड के अकॉर्डिंग बनाया जाता है, क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अकॉर्डिंग चतुष्फलकीय संकुलों की संरचना किस तरीके से होती है, उसको हम इस थ्योरी में डिस्कस करेंगे। cystal field splitting, क्रिस्टल क्षेत्र विघटन कैसे होता है चतुष्फलकीय यौगिकों में या tetrahedral complexes में। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, माना एक चतुष्फलकीय यौगिक एम एल फोर है। सबसे पहले हम सपोज करेंगे एक कोई भी हमने tetrahedral कॉम्प्लेक्स ले लिया एम एल फोर, जिसमें एम जो होता है मेटल धातु होगा और वो कहाँ बीच में होगा, बीचों बीच में होगा, ठीक है। और, अ, जो चार लिगेंड है, चार लिगेंड है इसलिए तो tetrahedral कह रहे हैं चतुष्फलक। तो चार लिगेंड है, ये चार लिगेंड क्या होंगे, ये जो स्ट्रक्चर इसका बनता है एम एल फोर का वो होता है चतुष्फलकी tetrahedral. तो उस चतुष्फलक, उस tetrahedral के चार कॉर्नर पर चार हेड्रॉन पे स्थित होते हैं, ठीक है। तो ये चार कॉर्नर पर हमने चार लिगेंड लगा दिए। तो अब हम बात करें कि ये जो लिगेंड थे, जैसे मैंने अष्टफलकीय ऑक्टाहेड्रल में बताया था कि, अ, अष्टफलक में क्या होता है, लिगेंड जो होते हैं अक्ष, अक्षों में स्थित होते हैं। अक्ष हमारे एक्स वाई जेड तीन एक्सिस है। तो यहाँ लेकिन अगर हम चतुष्फलकीय की बात करें तो tetrahedral या चतुष्फलकीय संकुलों में जो लिगेंड होंगे, जो चतुष्फलकीय संरचना है, इसमें लिगेंड कहाँ पाए जाएँगे। देखिए पहले मैं अक्ष दिखा रही हूँ, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है और ये हमारा जेड एक्सिस है। देखिएगा जेड एक्सिस लिगेंड से काफी इधर है। एक्चुअल में क्या होती है, ये जो हमारा, अ, tetrahedral स्ट्रक्चर होता है, इसमें लिगेंड आपको लग रहा होगा ये तो इससे टच कर रहा है, मतलब ये जेड एक्सिस से लगा हुआ है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। आप थ्री डी शेप में ज्यादा अच्छे से समझेंगे। देखिए तो, अ, ये जो लिगेंड है वो अक्षों के बीच में है। देखिए अक्ष कहीं भी लिगेंड से टच नहीं कर रही, ये भी काफी दूर है। एक्चुअल में ये, अम, जो मैंने बनाया ये टू डी है, टू डी में ऐसा दिख नहीं पा रहा, थ्री डी में ज्यादा क्लियर होता है कि लिगेंड और अक्ष काफी एक दूसरे से दूर होते हैं, ठीक है। तो बस आपने ये समझना है कि चतुष्फलकीय यौगिकों की अगर संरचना देखें तो उसमें लिगेंड और अक्ष एक दूसरे से काफी दूर होते हैं, अक्ष अलग जगह पर है और लिगेंड अलग जगह पर प्लेस्ड है। तो इसको एक पॉइंट चार्ज की तरह मानते हैं, जैसे क्रिस्टल फील्ड सिद्धांत कहता है कि ये जो संर-, जो भी हम क्रिस्टल फील्ड सिद्धांत में स्ट्रक्चर जो भी बनाते हैं ये पॉइंट चार्ज है, जिसके धातु होता है पॉजिटिवली चार्ज और लिगेंड क्या होता है नेगेटिवली चार्ज, तो ये पॉइंट चार्ज है। देखिए तो ये संरचना मैंने इस तरीके से भी दिखा दी, ये पॉजिटिव है, इसको चारों ओर से नेगेटिव ने अट्रैक्ट किया हुआ है। अब जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, लिगेंड धातु के पाँच रिक्त डी कक्षकों में डी के कितने ऑर्बिटल होते हैं total five D X Y D Y Z D Z X D X square Y square और डी जेड स्क्वायर तो धातु के जो डी कक्षक होते हैं, वो क्या होते हैं? रिक्त होते हैं। धातु क्या होता है? पुअर होता है, गरीब होता है। तो वो क्या होंगे? उसके जो कक्षक भी होंगे, वो भी क्या होंगे? खाली होंगे। जबकि हम लिगेंड की बात करूँ, लिगेंड पे क्या है? नेगेटिव चार्ज मतलब वो रिच है, इलेक्ट्रॉन रिच है, धनी है। तो जो धनी है, वो काम का क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन दान करेगा। और दान किसको करेगा? गरीब को करेगा। तो क्या है? जब लिगेंड के कक्षक धातु के डी कक्षकों में इलेक्ट्रॉन दान करेगा अब ये लिगेंड के कक्षक होंगे, जो ये लिगेंड है, इसके कक्षक इस धातु के खाली कक्षकों में इलेक्ट्रॉन दान करते हैं तो उस समय क्या होता है ना, रिपल्शन होता है। क्या होता है? लिगेंड के कक्षक है और धातु के कक्षक है। धातु के ऑर्बिटल, लिगेंड के ऑर्बिटल, इन दोनों में ये दोनों आमने सामने हैं। ऐसी कंडीशन में क्या होता है? रिपल्शन होता है, प्रतिकर्षण होता है। तो प्रतिकर्षण होने से ये जो धातु के पाँच कक्षक हैं, ये दो भागों में टूट जाते हैं। ठीक है, ये टोटल पाँच कक्षक दो भागों में टूटते हैं। अब ये दो ही भाग में क्यों टूटे, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए देखिए सबसे पहले ऑर्बिटल डायग्राम से मैं आपको क्लियर करूँगी। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं जो हमारे दो भागों में टूटते हैं, उसका जो पहला सेट होता है वो होता है T two set. T two कक्षक या टी टू सेट उन्हें कहा जाता है, समूह कहा जाता है। टी टू कक्षकों में तीन कक्षक आएँगे डी के, D X Y, D Y Z, D Z X. ये तीनों क्यों आए, यही रीजन मैं बता रही हूँ। दो सेटों में टूटता है, दो सेट में से एक सेट को हम बोलते हैं टी टू कक्ष, टी टू सेट, और इसमें होते हैं D X Y, D Y Z, D Z X. ये तीन ऑर्बिटल आ गई। देखिए क्यों ये तीन ऑर्बिटल आई है, देखिए D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ये डी के जो ऑर्बिटल होते हैं इनकी स्पेशलिटी होती है कि ये डी के जो कक्षक होते हैं वो अक्षों के बीच में होते हैं। ये तीनों कक्षक अक्षों के बीच में होते हैं। ठीक है, ये अक्षों के बीच में होते हैं। तो ये अक्षों के बीच में होते हैं तो ये तीनों एक सेट बना लेते हैं। अब इसको स्ट्रक्चर में आपको डिफाइन करूँगी। देखिए ये जो है ये धातु है एम, इसके कक्षक हम शो कर रहे हैं। सबसे पहले देखिए जो आपसे अक्ष का है उन्हीं अक्षों को ड्रॉ कीजिएगा। तो अभी ये ड्रॉ करने के लिए कह रहा है एक्स वाई, तो हम क्या कर देंगे, एक्स एक्सिस ड्रॉ करी और वाई एक्सिस ड्रॉ करी। उसके बाद आप क्या करेंगे, एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ करी और ये जो धातु है इसका जो है tetrahedral shape, octahedral shape draw, sorry tetrahedral या चतुष्फलकीय शेप ड्रॉ कर लिया। ये एम लिखा, फोर कॉर्नर स्पेस के हमने लिगेंड लगा दिए। ठीक है, tetrahedral स्ट्रक्चर बना दिया। अब एक्सिस बना दी एक्स वाई, क्योंकि ये एक्स वाई की बात कर रहा है। अब क्योंकि हमें पता है कि आपको क्या करना है, धातु के जो डी एक्स वाई कक्षक है ये एक्स और वाई के बीच में दिखाने हैं। तो मैंने ये धातु से जोड़ते हुए एक डंबल ये बनाया, ये क्या होता है, डंबल शेप। देखिए ये देखिए तो धातु के डी एक्स वाई हैं तो एक्स और वाई अक्ष के बीच में दिखाइएगा धातु के कक्षक। तो एक ऑर्बिटल मैंने ये डंबल दिखा दिया एक्स वाई के बीच में, एक मैंने दिखा दिया ये ये दिख रहा है एक्स और वाई इसके बीच में दिखा दिया। मतलब आपने कुछ भी करके एक्स और वाई के बीच में दिखाना है, एक ये दिखाया, आप इधर को भी दिखा सकते हैं। बस ये जो मैंने डॉट डॉट करके लाइनें दिखाई हैं एक्स और वाई अक्ष, इनके बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो डी एक्स वाई बना दिया। अब ऐसे डी वाई जेड बनाने तो आप क्या करेंगे, वाई और जेड ऑर्बिटल को दिखाइए। ये हमारा वाई ऑर्बिटल है और ये हमारा जेड ऑर्बिटल है, ठीक है, जेड ऑर्बिटल है। तो ऑर्बिटल दिखा दिए, वाई और जेड एक्सिस है। तो आप क्या करेंगे, जो लिगेंड दिखाने हैं ये वाई और ये जेड अक्ष के बीच में आप दिखाएँगे, जेड अक्ष है हमारा, इनके बीच में हम ऑर्बिटल दिखाएँगे। तो हमने शो कर दिए, ये एक ये बनाया है जेड और वाई और जेड के बीच, एक ये बना दिया वाई और जेड के बीच ऑर्बिटल, ठीक है। ऐसे आपने दिखाने हैं डी जेड एक्स, एक जेड ऑर्बिटल बना दीजिए, ये हमारा जेड एक्सिस है और ये है एक्स एक्सिस, जेड और एक्स अक्ष के बीच आपने बनाना है, एक डंबल ये बना दिया, एक डंबल ये बना दिया। तो एक्स और जेड के बीच आपने ऑर्बिटल बना दिए, मीन्स ये धातु के वो ऑर्बिटल हैं टी टू कक्षक जो अक्षों के बीच में स्थित है। तो देखिए अब होगा क्या इनमें, देखिए धातु के जो कक्षक हैं, ठीक है, ये कक्षक हैं, ये अक्षों के बीच में है, ठीक है, और लिगेंड कहाँ पर उपस्थित है, देखिए ये लिगेंड है ये, तो लिगेंड के ऑर्बिटल भी शो कर रहे हैं। तो देखिए धातु के जो लिगेंड हैं ये उपस्थित हैं, कहाँ पर है ये देखिए एल लिखा है, अक्षों के बीच में, देखिए अक्ष से टच नहीं कर रहे हैं, अक्षों के बीच में है। तो धातु के कक्षक कहाँ है, अक्षों के बीच में, और लिगेंड भी कहाँ है, अक्षों के बीच में। तो दोनों आमने सामने है, देखिए अक्षों के बीच में धातु के कक्षक और लिगेंड के कक्षक भी कहाँ है, अक्षों के बीच में जी, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ये देखिए मैं ड्रॉ कर दे रही हूँ, ठीक है। ऐसी स्थिति में क्या होगा कि ये जो लिगेंड के कक्षक हैं और ये जो धातु के कक्षक हैं दोनों आमने सामने आ गए। यहाँ भी यही होगा, लिगेंड और धातु के कक्षक रेड वाले आमने सामने हैं, लिगेंड और धातु के कक्षक आमने सामने। मैंने लिगेंड के दिखाए नहीं है, आप दिखा सकते हैं जैसे ये बनाया, लिगेंड और धातु के कक्षक आमने सामने है। क्यों? क्योंकि चतुष्फलकीय यौगिकों में लिगेंड भी कहाँ रहता है, अक्षों के बीच में, और धातु के ये कक्षक D X Y D Y Z D Z X ये भी कहाँ रहते हैं, अक्षों के बीच में। तो दोनों अक्षों के बीच में रहते हैं, तो दोनों क्या है, लिगेंड और धातु के कक्षक आमने सामने, आमने सामने है। तो क्या होगा, इनके बीच प्रतिकर्षण होगा, झगड़ा होगा, और झगड़ा होगा तो एनर्जी बढ़ जाएगी। प्रतिकर्षण होने से, रिपल्शन होने से एनर्जी बढ़ जाती। इसलिए टी टू जी कक्षकों की, जो धातु के पाँच कक्षक थे, पाँच में से जो तीन है जिन्हें हम टी टू कक्षक कहते हैं, इनकी ऊर्जा बढ़ जाती है। इसको एक एग्जाम्पल से समझिए। देखिए ये है धातु के कक्षक, ये आ रहा है इस रास्ते से, मतलब अक्षों के सामने से, अक्ष से, अक्षों के बीच। और लिगेंड के टी टू कक्षक भी कहाँ हैं? इसी रास्ते से आ रहे हैं। अभी जब दोनों एक रास्ते से आएँगे तो इनके बीच क्या होगा? झगड़ा। झगड़ा होगा तो ये क्या होंगे? एक दूसरे को मारेंगे, मारेंगे, उससे क्या होगा? ऊर्जा बढ़ जाएगी, ऊर्जा बढ़ जाएगी। ठीक है, समझ में आ गया क्यों टी टू कक्षकों की ऊर्जा ज्यादा होती है? इसीलिए क्योंकि धातु के कक्षक और, और लिगेंड के टी टू कक्षक ऑर्बिटल आमने सामने है, तो इनकी ऊर्जा बढ़ जाती है प्रतिकर्षण के कारण। तो देखिए D X Y D Y Z D Z X कक्षकों को टी टू कक्षक कहा जाता है, टी टू सेट कहा जाता है। धातु के टी टू कक्षक D X Y D Y Z D Z X अक्षों के बीच स्थित होते हैं। ये बता दिया है धातु के टी टू कक्षक अभी दिखाया मैं, X Y Y Z Z X के बीच में थे, अक्षों के बीच स्थित होते हैं। और जो चतुष्फलकीय संकुलों की संरचना इस तरीके से होती है कि उसमें लिगेंड भी कहाँ स्थित होते हैं? अक्षों के बीच में, दोनों सेम उसमें स्थित है। तो धातु के टी टू कक्षक D X Y D Y Z D Z X व लिगेंड के कक्षक दोनों क्या है? अक्षों के बीच में है। इसका मतलब है दोनों आमने सामने हैं। तो आमने सामने होने के कारण एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने हैं, तो इनके बीच क्या होगा? अधिक प्रतिकर्षण होगा। और जब अधिक प्रतिकर्षण होगा तो धातु के इन कक्षकों की ऊर्जा, देखिए लिगेंड के कक्षक और धातु के कक्षक बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने है, झगड़ने के लिए तैयार। तो इससे क्या होगा? धातु के जो टी टू कक्षक हैं D X Y D Y Z D Z X, इनकी कक्षकों की ऊर्जा में वृद्धि हो जाती है। तो देखिए ये है, ये मैंने एक फ्लो चार्ट के माध्यम से भी दिखाया है। एम धातु के कक्षक हैं, एल लिगेंड के कक्षक हैं। धातु के D X Y D Y Z D Z X, जिसे हम क्या कह रहे हैं? टी टू कक्षक, टी टू अक्षों के बीच स्थित है। और लिगेंड चतुष्फलकी में तो लिगेंड कहाँ पर रहता है? अक्षों के बीच ही रहता है। अब क्या होगा, ये इस टाइप के धातु के टी टू कक्षक और लिगेंड के कक्षक दोनों अक्षों के बीच में है, तो इससे क्या होगा, दोनों आमने सामने हैं, तो क्या होगा, धातु के और लिगेंड के इन कक्षकों के बीच क्या होगा, झगड़ा होगा, प्रतिकर्षण होगा। प्रतिकर्षण होने से धातु के इन कक्षकों की ऊर्जा बढ़ जाएगी दूसरे की तुलना में। अभी दो बचे हैं हमारे, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर, दो बचे हैं। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे ई सेट। ई सेट जो बचे हुए कक्षक हैं D X square Y square और डी जेड स्क्वायर। तो धातु की जो D X square Y square और डी जेड स्क्वायर है, ये कक्षकों को हम ई समूह कहते हैं, ई सेट कहते हैं।
तो इन दोनों को अलग क्यों रखा? इन दोनों को इसलिए अलग रखा क्योंकि ये वो कक्षक है जो कहाँ पाए जाते हैं? अक्ष के ठीक ऊपर। ये वाला पाया जाएगा, इसका एक डंबल एक्स में पाया जाएगा, एक डंबल वाई के ऊपर। ऐसे ही इसका एक डंबल जेड में होता है और एक डंबल जो होता है वो गोल हो जाता है, ठीक है? तो ये वो कक्षक हैं, ये अलग इसलिए हुए क्योंकि ये अक्ष के ठीक ऊपर पाए जाते हैं। और इससे पहले जो मैंने दिखाई थी तीन D X Y D Y Z D Z X, वो अक्षों के बीच थे, ये अक्षों के ऊपर है, ठीक है? तो क्या है, ये धातु के जो ई कक्षक हैं D X square Y square और डी जेड स्क्वायर, ये अक्षों के ठीक ऊपर स्थित होते हैं, ठीक। इसको स्ट्रक्चर से शो करते हैं। तो इस डायग्राम में देखिएगा, धातु के पहले मैंने चतुष्फलकीय संरचना tetrahedral कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर बना लिया है। अब देखिए धातु, और मैं एक्सिस ड्रॉ करूँगी, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, क्योंकि हम ड्रॉ करने जा रहे हैं D X square Y square, तो मैंने एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ कर ली। अब देखिए धातु के ये जो कक्षक हैं D X square Y square, इसका डंबल एक वाई के ऊपर है, इस वाई अक्ष के ठीक ऊपर है। देखिए वाई अक्ष की लाइन इसी से क्रॉस करती हुई जा रही है, देखिए वाई अक्ष की लाइन इसी को क्रॉस करती हुई जा रही है। ये एक्स और दूसरा डंबल का है एक्स अक्ष के ठीक ऊपर। तो धा, धातु के ये वाले जो कक्षक हैं D X square Y square, ये एक्स और वाई एक्सिस ये अक्षों के ठीक ऊपर है। लेकिन इस समय लिगेंड का है, देखिए लिगेंड क्या है, अभी भी वही है। लिगेंड चतुष्फलकीय संरचना में अक्षों के बीच में ही होते हैं। देखिए कहीं पर भी अक्ष के ऊपर नहीं, अक्षों के बीच में है। इसमें भी देख लेते हैं, देखिए ये है डी जेड स्क्वायर का शेप, इसमें धातु बीच में है और एक अक्ष इसका जेड में होता है, जेड एक्सिस के ठीक ऊपर होता है। तो एक एक और देखिए इसमें जेड अक्ष दिखाया है, तो इसका एक ऑर्बिटल डी जेड स्क्वायर में जेड अक्ष के ठीक ऊपर है और दूसरा जो इसका ऑर्बिटल है ये क्या होता है, एक राउंड शेप पे क्या होता है, इसका जो ऑर्बिटल है जो डंबल है वो गोल संरचना बना लेता है, जो क्या होगा केंद्र होगा, केंद्र के चारों ओर गोल रिंग बना लेता है, ठीक है। तो अब हम बात करें, बात वही है, अभी भी हम बात करें तो लिगेंड अभी भी चतुष्फलकीय संरचना की तो एक ही स्थिति की लिगेंड अक्षों के बीच में होंगे। तो इस समय धातु के कक्षक हैं अक्षों के ऊपर और लेकिन लिगेंड क्या है अक्षों के बीच में, तो इनके बीच काफी दूरी आ गई। एक स्ट्रक्चर बना के इसमें दिखा देती हूँ। देखिए लिगेंड के ऑर्बिटल, ये ये देखिए कहीं पर भी लिगेंड के ऑर्बिटल धातु के कक्षकों से टच नहीं कर रहे हैं, तो हम कह सकते हैं धातु के कक्षक और लिगेंड के कक्षक में काफी दूरी है। तो काफी दूरी है तो क्या होगा, प्रतिकर्षण कम होगा। दोनों काफी दूर हैं तो प्रतिकर्षण कम होगा। तो देखिएगा ये मैंने लिखा हुआ था कि धातु के ई कक्षक D X square Y square और डी जेड स्क्वायर अक्षों के ठीक ऊपर स्थित है।
लेकिन जो चतुष्फलकीय संकुल होते हैं उसमें लिगेंड कहाँ होते हैं? लिगेंड अपनी जगह पर है, कहाँ पर? अक्षों के बीच में। तो धातु के ई कक्षकों और लिगेंड के कक्षक एक दूसरे से काफी दूर है, ये ठीक ऊपर है और ये अक्षों के बीच है, तो काफी दूरी होने के कारण इनमें क्या होता है, धातु के कक्षक जो होते हैं ई कक्षक, उनमें प्रति और लिगेंड के बीच कम प्रतिकर्षण होता है। तो कम प्रतिकर्षण होता है तो ऊर्जा बढ़ने का सवाल ही नहीं होता, तो इसकी ऊर्जा क्या हो जाती है, उसकी टी टू की तुलना में क्या हो जाती है, कम हो जाती है। देखिए इसको ऐसे समझिए, ये धातु के कक्षक इस रास्ते में से चल रहे हैं, ये धातु यहाँ से चल रहे हैं और लिगेंड के लिगेंड के कक्षक इस रास्ते से चल रहे हैं। और धातु के कौन से कक्षक, ई कक्षक इस रास्ते से चल रहे हैं, लिगेंड इस रास्ते से चल रहे हैं, दोनों आमने सामने तो है नहीं, एक दूसरे से काफी दूर है, तो ये निकल जाएगा, ये निकल जाएगा, तो कोई झगड़ा होने की संभावना है ही नहीं। तो इनकी ऊर्जा क्या रहेगी, कम रहेगी। ऊर्जा बढ़ती कब है, जब झगड़ा होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब इसे देख लीजिए जो मैंने फ्लो चार्ट बनाया है, धातु एम के ई कक्षक। बस एक चीज ध्यान रखना है, जब हम tetrahedral की बात करते हैं उसमें जी नहीं लगाया जाता है, ठीक है, केवल ई लिखा जाता है, जी नहीं लिखेंगे। थोड़ी मिस्टेक से हो गया है, कोई नहीं, आप बस ध्यान रखें कि जब ऑक्टाहेड्रल की बात करते हैं तो जी लगाया जाता है, टी टू जी ई जी, लेकिन जब हम tetrahedral चतुष्फलक की बात करेंगे तो जी हटा देंगे। उसका क्या रीजन है मैं बाद में डिस्कस कर दूँगी। तो धातु के ई कक्षक और लिगेंड के कक्षक, धातु के ई कक्षक D X square Y square D Z square अक्षों के ऊपर स्थित है, अक्ष के ठीक ऊपर है, और लिगेंड के कक्षक वही है अक्षों के बीच में, तो दोनों अलग अलग जगह पर है। तो धातु एम ई ई कक्षक व लिगेंड के कक्षक एक दूसरे से क्या है, अधिक दूरी पर है। तो क्या होगा, धातु एम ई, धातु एम के ई व लिगेंड के कक्षकों के बीच प्रतिकर्षण बहुत कम होगा या ना के बराबर। तो इससे क्या होगा, धातु के ई कक्षकों की तुलना की ऊर्जा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब किसकी तुलना में, टी टू की तुलना में, क्योंकि टी टू के जो कक्षक थे उनकी ऊर्जा बढ़ गई थी आमने सामने होने से, लेकिन इनके आमने सामने तो कोई है ही नहीं, तो उसकी तुलना में इसकी ऊर्जा कम हो जाएगी। अब हम लास्ट में डिस्कस करने जा रहे हैं कि ये स्प्लिटिंग होती कैसे है। ये जो विघटन है, डी ऑर्बिटल दो भागों में विघटित हो रहे हैं, तो उसको डायग्रामेटिक सीएफटी के अकॉर्डिंग, क्रिस्टल फील्ड सिद्धांत के अकॉर्डिंग किस तरीके से दिखाई जाते हैं। जो ये मैंने डिस्कस किया था, ये तो मैंने डिस्कस किया कि क्यों ऐसा दो भागों में विघटित हुआ। अब लास्ट जो एग्जाम के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको ड्रॉ करना होता है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। धातु के पाँच डी कक्षकों की ऊर्जा एक समान होती है, ठीक है। जब धातु के जब लिगेंड के कक्षक धातु के बहुत नजदीक आ जाते हैं तो धातु के कक्षकों की ऊर्जा में थोड़ी सी वृद्धि होगी। जब बहुत नजदीक आ जाएँगे तो थोड़ी सी वृद्धि हो जाएगी, और इन कक्षकों को अपभ्रंश या डिजनरेट ऑर्बिटल्स कहते हैं। देखिए यह है डायग्राम है। यह है मुक्त डी, मुक्त आयन में, मुक्त धातु आयन में जब ये मेटल के डी कक्षक जब लिगेंड इनके साथ नहीं जुड़े हैं तो इन पाँचों की ऊर्जाएँ एक समान है। D X Y D Y Z D Z X D X square Y square और डी जेड एक्स की ऊर्जा एक समान है। जब क्या होता है लिगेंड इसके नजदीक आता है तो इन पाँचों की ऊर्जा, पाँच, ये लिगेंड नजदीक आएँगे तो सभी के नजदीक आएँगे तो इन पाँचों की ऊर्जा बढ़ जाएगी। तो लिखा है गोली क्रिस्टल क्षेत्र में डी कक्षकों की ऊर्जा, तो इन पाँचों कक्षकों की ऊर्जा थोड़ी सी बढ़ जाएगी। इसे कहते हैं अपभ्रंश कक्षक। अपभ्रंश कक्षक मतलब ऐसे कक्षक जिनकी ऊर्जाएँ समान होती हैं। अब क्या होगा, जब लिगेंड बहुत ज्यादा नजदीक आ जाता है, ठीक है, जब बहुत ज्यादा नजदीक आ जाएगा तो धातु के वो कक्षक जो लिगेंड के बिल्कुल सामने पड़ेंगे, कौन से कक्षक सामने थे? टी टू। टी टू कक्षक क्या थे? बिल्कुल सामने थे, D X Y D Y Z D Z X, ये बिल्कुल सामने थे, तो उनकी ऊर्जा बढ़ जाएगी। देखिए इस चित्र में धात, अब लिगेंड बहुत नजदीक आ गया इन कक्षकों के, तो जो, जो कक्षक बिल्कुल उसके सामने है उनको मारेगा, उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी। तो कौन से वाले कक्षक हैं? टी टू कक्षक, D X Y D Y Z D Z X, इनकी ऊर्जा बढ़ जाएगी। और वो कक्षक जो काफी दूर होते हैं इससे, कौन से वाले कक्षक थे? ई कक्षक। ई कक्षक, क्योंकि ये दोनों कक्षक क्या होते हैं, डी, डी के ई कक्षक जो थे, ठीक है, और जो लिगेंड के कक्षक थे उनके बीच दूरी होगी, काफी दूरी होगी, तो ऊर्जा घट जाएगी, तो ई कक्षकों की ऊर्जा घट जाती है। और इनके बीच जो ऊर्जा अंतर होता है, टी टू की जितनी बड़ी और ई की जितनी कम हुई, उनके बीच का जो ऊर्जा का अंतर है, एनर्जी गैप है, उसको बोलते हैं डेल्टा टी, या फिर इसको कहते हैं क्रिस्टल फील्ड विघटन ऊर्जा, क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन है, crystal field splitting energy, crystal field विघटन ऊर्जा या स्थायीकरण ऊर्जा भी कहते हैं, इसे डेल्टा टी से व्यक्त किया जाता है। अब हम लास्ट में डिस्कस करेंगे क्रिस्टल फील्ड विघटन ऊर्जा या क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा चतुष्फलकीय यौगिकों के लिए सूत्र क्या होता है। तो क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा, विघटन ऊर्जा, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी या स्टेबल, स्टेबलाइजेशन एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है टी टू कक्षकों की ऊर्जा में वृद्धि। देखिए जो हमारे टी टू कक्षक थे उनकी ऊर्जा बढ़ गई थी, जबकि प्लस ई कक्षकों की ऊर्जा कम हो गई थी गुणा डेल्टा टी। तो टी टू कक्षकों की ऊर्जा कितनी बढ़ी थी, शो किया था डायग्राम में 0.4। बस ऐसे याद रखिएगा टी टू में ज्यादा ऑर्बिटल है तो इनकी ऊर्जा 0.4 होगी, और ई का नाम छोटा दिख रहा है, इसकी संख्या बड़ी होगी 0.6। इन दोनों को जोड़ के कितना आएगा 1, 0.4 प्लस 0.6 इक्वल टू 1, तो 1 डेल्टा टी। तो क्या है, टी टू कक्षकों की ऊर्जा कितनी बढ़ी, प्लस 0.4 टी टू बढ़ी, और ई कक्षकों की ऊर्जा कितनी कम हुई, 0.6 ई कम हुई, कम के लिए निगेटिव साइन आ जाएगा इंटू डेल्टा टी। तो इसको ओपन कर देते हैं, ये हो जाएगा 0.4 T two minus zero point six E into delta T. एक फॉर्मूला ये है जो जनरली हम ज्यादा यूज करते हैं, इसके अलावा एक नया फॉर्मूला भी दिखाई देता है एमपी वाला। तो C F S C zero point four T two minus zero point six E Into delta T plus M P इसमें एमपी एक एक्स्ट्रा जुड़ जाता है, जिसमें क्या है? एम होता है टी टू और ई कक्षकों में जो जोड़े के इलेक्ट्रॉन होंगे, कितने जोड़े बने हैं उन जोड़ों की संख्या लिखते हैं। जब मैं अलग से डिस्कस करूँगी सीएफएससी को तो उसमें कैलकुलेट करना बताऊँगी कि ये एम कैसे कैलकुलेट किया जाता है। जो टी टू कक्षकों में जो जोड़े बनेंगे, दो इलेक्ट्रॉन आ गया तो एक जोड़ा तो उसको एक एक एम बोलेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही पी होता है पेयरिंग एनर्जी, युग्मन ऊर्जा। ई जो हमने यहाँ पर ई और टी टू लिख रहे हैं, इसका मतलब क्या है? ई का मतलब है ई में जितने इलेक्ट्रॉन है one two three four count करेंगे। ई कक्षक में जितने इलेक्ट्रॉन है उनकी संख्या यहाँ पर भर दी जाएगी जब हम कैलकुलेट करेंगे। और टी टू में भी इसी प्रकार जितने भी इलेक्ट्रॉन टी टू कक्षक में भरोगे वो आप यहाँ लिख देंगे। तो इस तरीके से किसी भी कॉम्प्लेक्स के लिए हम सी एफ एस सी निकाल सकते हैं। तो आज हमने tetrahedral कॉम्प्लेक्स से चतुष्फलकीय यौगिकों के लिए जो cystal field splitting है, विघटन है, ये हमने पढ़ लिया है। और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और आज के लिए इतना ही। Keep watching and bye bye.